आज न 9th class की वॉक्षिक No.2 करेंगे जो chapter 2 से related हैं दोनों medium में यह होंगी पहले हिंदी medium फिर English medium तो पहले हिंदी medium में स्टार्ट करते हैं तो आज हम बात करेंगे solution के बारे में या villain के बारे में दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर ही समांगी विशमांगी मिश्रण बनाते हैं तो विलेन यहाँ पर एक समांगी मिश्रण है जैसे चीनी का गोल है गोल मतलब किसमें बनाएगे पानी के अंदर पानी और चीनी ऐसे टिंचर आयोडीन है आयोडीन और अलकोहल और वातित मतब जो soft drinks होती है उनके अंदर water और sugar है पीतल जो ब्रास है वो copper और जिंक का बना होता है तो एक विलेन के दो भाग होते हैं एक होता है विले और एक होता है विलायक विलायक एक ऐसा गटक होते हैं जिसमें उसकी मातरा विले से ज़्यादा होती है जैसे जब कभी किसी को lose motion होते हैं तो ORS को बनाने के लिए उसमें चीनी कम होती है पानी क्या होते हैं ज्यादा होते हैं तो पानी से कम मातरा में चीनी होती है और नमक भी मिलाते हैं उसमें हम क में होता है वो विल birli or विलय क्षियर मिलकर क्या बन जाता है तो आम-तोर पर हम कहते हैं कि विद्विट फॉर्म में होता है लेकिन 3 में होत mention लिक्विड और guest host दर्ग और ओग kr tina Libbus form में होता है कैसे इस को वन वाई-बन example आपल से हम देखते हैं जैसे परकरती के अंदेर जलीय है उसके अलावा थोस भी है जिसे मिष्डठियोगे बात की ब्रस जो तांबा भरास है तो ब्रस के अंदर कॉपरो जिंक होता है मिट्टी है मिट्टी में सिर्फ मिट्टी ही नहीं होती है उसमें कंकर पत्थर और गास भुष बहुत सारी चीजें होती है तो ऐसी तरह से गैसी वाईउ है वाईउ अकेला एक गैस नहीं है उसमें mixture of gases है जो कि एक समांगी मिश्रण है तो विलेन तीनों तरह की होते हैं ठोस दर्व और गैस अब हम बात करते हैं विलेन के गुण क्या है विलेन किस तरह का है यह बहुत इंपोर्टन है बहुत बार एक क्वेशन आता है कि विलेन किस तरह का मिश्रण है सबसे पहले हो समांग मिश्रण है क्योंकि उसमें समान बनावाट होती है सभी घटकों की और वह स्थाई मिश्रण भी होता है मतलब आप जैसे चीनी का गोल बनाके रखेंगे आप एक दिन रखो दो दिन रखो उसकी अवस्था में कभी भी परिवर्तन नहीं होगा स्थाई रहेगा विलेन की कणो बहुत ही चोटा है उसकेटर नहीं करेंगा उनको इसली विलेन का जो परकाष का मारग्क वह दिखाई नहीं देता इसका मतलब इसके अंदर टिंडल का परभाव नहीं होता है यह पे नोट करेंगे टिंडल परभाव टिंडल परभाव क्या होता है जब भी कभी light किसी solution में से पास होती है, अगर वो light scatter कर देता है, वो दिखाई देता हैं, particles, तो वो टिंडल परभाव है, अगर नहीं दिखाई देते हैं, तो टिंडल का परभाव नहीं है, विले की कणों के छोटे आकार होने की काणों को चानन विदी के द्वारा भी separate नहीं किया जा सकता, अगर हम निम्बू को और पानी को मिलाते हैं तो उसको हम चानेंगे तो अभी वही सेम सोलुशन निकल के आएगा तो चानन विदी यहां पर पॉसिबल नहीं है उसको सेपरेट में किया जा सकता चानन विदी की द्वारा तो आब इसमें अपनी नॉलिज को चेक करते हैं कि व ईर बिलाएक को परिभाषित किये में विलेव का वह Hem जौर ऑघर होता हैं इसे एक जाना मातरा वाला हिस्छा होता है इन मेंसे छाटनामें की विलेय मिलाय की पैचान करने में रखा हैं जोकि ठोस तरल और गैस विवह भी बतानए जैसे है त्क हैं हवाह क्या होती है घैस ह होती है और एर के अंदर 78% होती है nitrogen gas 21% होती है oxygen gas और 0.3% होती है carbon dioxide 0.03 और other gases में आ जाती है methane है या water vapors है वह सब आ जाते हैं तो यहां पर विले और विलायक क्या जो कम मात्रा में जितनी भी आइसी हैं यह oxygen यहां यहां लेकिन जो nitrogen उच्छादा quantity में के तो भी लायक है उसके अंदर सारी gases गोलिवी है हावा के अंदर समांगी मिश्रन है जो कि विले औरiology में बटा हुँ जाए दूद और पानी में दूद ज़्यादा है पानी जादा थो दूद अगर ज्कशादा है तो दूद विलायक है और पानी क्या भिले है यह दिफश प PowerPoint fan है भीद है कि हैं तो यहां पर हाटर हवा क्या है इसमें दरल भी है और गैसी दोनों चीज़े और इसमें हवा ज्यादा थ T.» अ हवा विलायक है और हवा परदू जहादा है उसमें को कम मात्रा है। काँ वह जाते हैं समुदृर जल पानी ज्यादा है नमक कम है तो कम वाला विले हैं और जादा वाला होण में पर्दूशक हावा की व्रभाद की काम अन्हें तो कम वाले विले हैं और हवा क्या है विलायक ए इस तरह से आपको समान रूप से घटक मिल जाते हैं और हमें अपनी आखों से दिखा ही नहीं तो वह बिलेन है जल्य बिलेन है तो यह था हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए अब इंग्लिश मीडियम स्टुडेंट्स के लिए 1st of all, solution, cavity solution A homogeneous mixture of two or more substances called solution like sugar solution, tincture iodine, aerated drinks or brass And solution has the two parts, one is the solute, other is solvent Solvent is the part of solution in which solute is dissolved and its quantity is more than solute It means solute has less quantity, solvent has more quantity For example, when we prepare the ORS solution, small amount of the sugar and salt are dissolved in the water It means sugar and salt are less in amount, so they are called solute And water is always a solvent, so they are both, when they mix each other, sugar, salt and the water, it become ORS solution Next, generally solutions we consider they are in the liquid form But solution exists in solid state, liquid as gas In all three states But in nature, behind liquid solution, there exists solid solution like mixture Mixed metals, so the alloy, brass, brass is the mixture of copper and zinc Gas solution is the air, air is the mixture of gases, nitrogen, oxygen, carbon dioxide, methane and water vapors Now, next question is, what are the properties of solution? Solutions are homogeneous in nature And as well as they are stable in nature Size of the solution particles are very very small, which cannot be seen with the naked eyes Third property is, due to their small size, they never scatter the light When the beam of light is passed through the solution We are unable to see the path of the light And the fourth one is, the solute particles cannot be separated from the solution by filtration process Because they are mixed, they are homogeneous mixtures, which cannot be Filtration is not applicable in the solution So, these are the points Now, check your understanding about the worksheet Some questions are given What are the solutions? State with example Then you can write the definition and give example Define solute The part of the solution Which is less in quantity solute And which is more in quantity That is called solvent Now, identify the examples of solution It exists in which state Solute, solvent, identify Then find out It is liquid, solid or gas Air, air is a gas And air is a mixture of 78% nitrogen And 21% oxygen Oxygen is less in quantity So, it is solute And nitrogen is more in quantity So, it is solvent Milk and water Different, different Milk, water, Pepsi Humid air Sea water Polytans in the air Milk, milk is more So, it is solvent And the water is less So, it is solute Water Water is also There are some salts Are less in amount In the water And salts are solute And water is solvent Pepsi Which is mixture of Water and the sugar Sugar is less in quantity So, sugar is solute And water is solvent Humid air Means presence of Water vapors in the air So, air is a mixture of gases Which is solvent And the water is less in quantity Which is solute Sea water Which is mixture of water And the Some salts Solts are less in quantity So, salts are solute And water is solvent Polytans in the air Air is large in quantity So, air is solvent And polytans are solute Now, write the properties Of the solution In this box All are written You can identify What is the liquid solution The solution Which is dissolved in the water Or the different types Of the mixture Which is liquid In liquid state That is called liquid solution Explain with an example Water and sugar Water and lemon You can identify And give any example I hope You like You like this video And Do this question In your notebook Keep watching Supervigyan Thank you So, You like this video you like